हेलो एवरीवन आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ chainsaw man का एपिसोड 24 अगर आपने पहले की वीडियोस नहीं देखी तो PLAYLIST का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे आप जाकर एक बार चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। और कुछ लोगों को वीडियोस पसंद आ रहा है और वो कह रहे हैं कि जल्दी जल्दी वीडियोस डालो तो इस वीडियो का लाइक टारगेट होने वाला है 500 लाइक्स और 200 कमेंट्स के आसपास आप कर दीजिएगा। और अगर नहीं भी कीजिएगा, मैं वीडियो अपलोड तो कर ही दूँगा। तो आई मेरा टाइम खराब की शुरू करते हैं इस वीडियो को।
तो चौबीसवां एपिसोड डेंजी और वो लड़का जैसे ही हाथ मिलाते हैं, पावर अपनी कार से उन्हें टक्कर मार देती है। वो दोनों जाकर दूर गिर जाते हैं। सभी लोग देखते हैं कि पावर ने ये क्या किया। उन्हें चोट लग जाती है, तभी पावर और कोबिनी चौंक जाते हैं। कोबिनी डर जाती है तो पावर कहती है कि ये तुम्हारी कार है, ये मेरी गलती नहीं है। पावर कहती है, क्या ये तुम इंजाम मुझ पर लगाना चाहती हो? सब तुमने किया है। वो कार से बाहर निकलती है। हायकावा कहता है कि तुम्हारी दिक्कत क्या है? तो पावर कहती है कि मैं नहीं चला रही थी, ये सारी उसकी गलती है। तभी कुसाकाबे कहता है कि हायकावा देखो ये लड़के का चेहरा चेंज हो गया है। तभी वहाँ पर एक आदमी कहता है कि मैं इसे जानता हूँ, ये एक डेविल हंटर है जो कि अमेरिका का है और ये तीन में से एक है और इनके पास कोई स्किन डेविल का शायद पावर है और जहाँ तक मुझे पता है ये किसी का भी चेहरा चुरा सकते हैं अगर किसी खत्म हुए आदमी को ये छुए। तो हायाकावा देखता है पावर की तरफ़ तो पावर कहती है, ऐसा लगता है शायद मुझे ही पता था ये सब कुछ मैंने किया है। तो जाके डेंजी को पकड़ती है और कहती है कि डेंजी देखा मैंने तुम्हें बचा लिया। तभी योशिदा कहता है कि ये तीन भाई हैं, यानी कि दो अभी और बाकी हैं और हो सकता है कि हम में से कोई दो पहले ही से बदल चुका है। तो कुसाकाबे कहता है कि हम एक दूसरे को अपना डेविल दिखाएँगे ताकि हम एक दूसरे को कंफर्म कर पाए। चलो कहीं और चलते हैं कोई शांत जगह पर। तभी वहाँ पर एक आदमी एक दूसरी जगह पर जाता है और उसे वहाँ पर उसका एक भाई मिलता है। वो उसे सब कुछ बताता है। उसका भाई कहता है कि शांत रहो, मैं कैसे शांत रह सकता हूँ? वो कहता है कि अब मैं उस डेविल को खत्म करने जा रहा हूँ। जैसे ही वो जाता है, योशिदा वहाँ पर आता है और उसे खत्म कर देता है। योशिदा इसके पास आता है और कहता है कि सब कुछ ठीक है, तुम इतने डरे हुए क्यों हो? लगता है कुछ ठीक नहीं है। तो आदमी कहता है, मैं बस दो लोगों को एक एक्सीडेंट होता हुआ देखा हूँ। तो योशिदा कहता है कि जो लोग बहुत भयानक होते हैं, उन्हें उल्टी नहीं आती। उसके बाद वहाँ से चला जाता है। तभी वहाँ पर एक आदमी के कार को पीछे से कोई टक्कर मारता है। वो आदमी कहता है कि कौन हो तुम? तुमने मेरी कार क्यों मारा? तभी वहाँ से क्वैंगसी की दोस्त आती है और कहती है, हैलोवीन। तो आदमी कहता है, हैलोवीन? तो लड़की कहती है, हैलोवीन। वो आदमी भी फिर हैलोवीन हैलोवीन बोलता रहता है। तभी उसकी एक दोस्त कहती है कि क्वैंगसी, तभी क्वैंगसी की एक दोस्त कहती है कि क्वैंगसी जी वहाँ पर देखो। तो क्वैंगसी कहती है क्या? तो कहती है कि वहाँ पर देखो, वहाँ पर एक बहुत अच्छा सा रेस्टोरेंट है, वहाँ पर कन्वेयर बेल्ट भी है। तभी वो लोग वहाँ पर जाते हैं तो उनकी एक दोस्त कहती है हैलोवीन। वो आदमी कहता है कि आपका स्वागत है। वो आदमी उन्हें देखता है तो डर जाता है। वो लड़की कहती है हैलोवीन, तो ये भी कहता है हैलोवीन।
वो आदमी कहता है कि आप इधर आओ हेलोवीन। क्वैंसी की एक दोस्त कहती है कि यहाँ पर देखो, यहाँ पर सुशी आ रहा है। तो क्वैंसी कहती है कि मुझे ये सुशी पसंद नहीं है। तो उसकी दोस्त कहती है कि क्वैंसी कि क्या मैं अपना थोड़ा सा नॉलेज मछली के बारे में बता सकती हूँ? तो क्वैंसी कहती है बिल्कुल। तो वो कहती है कि क्या आपको पता है कि जितने भी व्हाइट फिश होते हैं सबका टेस्ट सेम होता है, बस बस फर्क इतना होता है कि जितना ज्यादा उनका टेक्सचर और उनमें तेल होता है, बस वही फर्क होता है। तो क्वैंसी कहती है मुझे इसकी जरूरत नहीं है और शायद ये मैं नहीं जानना चाहती। तो उसकी एक दोस्त कहती रहती है हेलोवीन। क्वैंसी की एक दोस्त प्लेट को खाने लगती है तो उसकी एक और दोस्त कहती है कि उसे मत खाओ, वो खाने की चीज नहीं है। क्वैंसी कहती है अपने खाने को चबाओ खाने से पहले। क्वैंसी कहती है कि मैं आज थक गई हूँ, अब हम अपना काम कल करेंगे। तभी तीनों भाइयों में से एक अपना चेहरा बदलकर एक फोटो से जिसके पीछे फोन नंबर लिखा हुआ होता है उसके घर जाता है। तभी इसका दोस्त दरवाजा खोलता है और कहता है कि अरे बहुत दिन हुए तुम्हें आए। वो कहता है तुम अच्छे नहीं दिख रहे हो। वो उसे खाना खिलाता है। वो कहता है कि आज तुम बहुत शांत दिख रहे हो। तो ये कहता है कि आज का दिन बहुत काम वाला था। ये कहता है कि क्या तुम्हें आज कोई कॉल नहीं आया है, यानी कि तुम्हारे दोस्त और पेरेंट्स से? तो कहता है कि कॉल नहीं, मुझे कॉल तो नहीं आया, मुझे सिर्फ मेरा बॉस का और मेरी मदर का कॉल आता है। टोक्यो में हो और तुम्हें कोई होटल नहीं मिला? तो ये कहता है कि ओ हाँ नहीं नहीं नहीं। तो कहता है कि अच्छा कि तुम टोक्यो में हो और तुम मुझसे बात मत करो, क्या तुम्हें मीसा के साथ नहीं रहना चाहिए जो तुम्हारी दोस्त है? तुम दोनों का एक फाइट हुआ था ना? तो कहता है कि हाँ हाँ। वो कहता है कि क्या तुम्हें पता है तुम्हारी मदर काफी चिंता में है थी, उनका एक ग्रैंड किड कब होगा, तुम्हारे पास एक गर्लफ्रेंड है और तुम उससे शादी कब करोगे, क्या ये तुम्हारे सर पर से बोझ हटा नहीं देगा? तो उसे फोटो दिखाता है बचपन का स्पोर्ट्स टीम का। वो कहता है कि अच्छा वो फोटो जब हम सॉकर टीम में थे। कहता है कि हमारे और दोस्त अभी भी खेल रहे हैं। वो कहता है कि तुम अभी भी पहले जैसे दिखते हो। ये शांत बैठा हुआ रहता है। ये कहता है कि सॉरी। तो वो कहता है क्या? तो कहता है कि कुछ नहीं। मन में कहता है कि मुझे माफ करो। वो फिर बहुत परेशान हो जाता है और सोचता है कि मैं सब क्या कर रहा हूँ और I am sorry कहने लगता है। उसका दोस्त कहता है कि तुम इतने उदास क्यों हो, लगता है तुमने ज्यादा ड्रिंक कर लिया है। वो दोनों फिर सो जाते हैं। उसका दोस्त कहता है कि मैं अपना जॉब छोड़ दूंगा। तीनों भाइयों में से एक रहता है वो चुप रहता है। तो उसका दोस्त कहता है कि मैं एक सोच रहा हूँ सेकेंड हैंड कपड़ों का दुकान खोलने के लिए, क्या तुम मेरे साथ उसमें काम करोगे? मैं सारा बिल और जितना चालू करने का खर्चा होगा वो सब मैं देख लूंगा, क्या तुम सब बस मेरे साथ रहोगे? वो कहता है कि अगर तुम इस डेविल हंटर वाले काम में रहोगे तो एक दिन डेविल के हाथों खत्म हो जाओगे, जैसा कि तुम्हारे बड़े भाई के साथ हुआ है। और तुम अपने पेरेंट्स का तो ध्यान रखो, इससे पहले तुम्हें कुछ हो जाए। तुम्हारा बड़ा भाई क्या कहता अगर तुम्हें इस तरह से वो देखता? तो कहता है कि हम कभी खत्म नहीं होते। कहता है क्यों? क्योंकि हम बहुत भयानक हैं और हम हमेशा अपना काम करते हैं। तो उसका दोस्त कहता है क्या सच में? उसके बाद शहर में वही बूढ़ा आदमी आता है और वो एक को छूता है और दूसरा बाकी को छूता है और सभी के सभी डॉल्स में बदलने लगते हैं। बूढ़ा आदमी कहता है कि बहुत अच्छे बच्चों, मैं सारा गिफ्ट अकेले नहीं दे सकता तो तुम्हें भी मेरी मदद करनी होगी। उसके बाद वो तीनों भाइयों में से एक कहते रहता है कि मैं कभी खत्म नहीं होऊँगा। तभी ये लड़की भी कहती है कि टॉल का अब हमें शिकार करना होगा। क्वेंगसी कहती है कि चलो हम भी चलते हैं एक बार और साथ में रहने के बाद। तभी माँ की माँ वहाँ पर आती है और देखती है कि सभी के सभी डॉल बने हुए हैं। वो कहती है कि लगता है सांता क्लॉस आ गया है कि मैं इन डॉल्स को थोड़ा बाद में साफ़ कर दूँगी। शार्क डेंजी की मदद करो। तो शार्क वहाँ पर आता है और कहता है कि बिल्कुल। तभी वो स्पाइडर डेविल को बुलाती है। तो वो भी आती है और कहती है कि हाँ माकिमा। तो माकिमा कहती है कि जर्मनी में बहुत सारे डेविल्स हैं तो हमें नहीं पता है कि सेंटा हम पर क्या डेविल इस्तेमाल करेगा। कुछ भी हो, डेंजी को बचाओ सबसे पहले। स्पाइडर डेविल कहती है कि ये सब मुझ पर छोड़ दीजिए। माकिमा कहती है कि हाँ और इस बार बहुत सारे लोग खत्म होने वाले हैं तो जितना लोगों को तुम बचा सको बचाओ। डेंजी कहता है कि यहाँ पर कुछ खाने को लंच मिलेगा, चलो यहाँ पर चलते हैं। और उसके बाद वो रेस्टोरेंट में वो जाते हैं। सांता क्लॉस कहता है कि जैसे ही वो अंदर जाएँगे, उन्हें फिर बाहर निकालो। वो सारे अंदर जाते हैं और ये सारे डॉल्स अपने हाथ को एक चाकू जैसा बना लेते हैं और अंदर जाने लगते हैं। तभी अंदर कुसाकाबे, तभी कुसाकाबे वहाँ पर बैठा हुआ होता है और वो फूकता है, वह वो सब पत्थर के बन जाते हैं। डेंजी कहता है कि अरे सारे तो पत्थर के बन गए। कुसाकाबे कहता है कि पीछे रहो, अगर तुम नहीं चाहते कि तुम भी इनके जैसे खत्म हो। स्टोन डेविल सबको पत्थर का बना देगा। योशिदा कहता है कि अगर वो तुम्हारे कपड़ों को भी छुएँगे तो तुम भी उनके जैसे डॉल बन जाओगे। एंजल कहती है कि तुम्हें कैसे पता कि वो सब आ रहे हैं? तो कुसाकाबे कहता है कि उनका चलने का जो तरीका था काफ़ी सीक्वेंस में था। उन्हें देखो और तुम्हें समझ में आएगा कि वो कैसे अलग है। इंसान काफ़ी अजीब तरह से चलते हैं। माकिमा ने कहा था कि जर्मनी से सांता क्लॉज भी आ सकता है तो हमें बस इतना करना है कि इनसे बचना है। डेंजी कहता है कि और कितने सारे हैं ऐसे यहाँ पर। तो हायाकावा कहता है कि मुझे नहीं पता था कि कि सेंटा ऐसा कॉन्ट्रैक्ट भी रखता है, लेकिन हाँ स्ट्रॉन्ग डेविल जो होते हैं, उन्हें स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट की ज़रूरत होती है। तो इनका कोई ना कोई सीमित होगा कि वो कितना डॉल और बना सकता है। तभी वहाँ पर और भी डॉल आते हैं दौड़कर तो कुसाकाबे डर जाता है। वहाँ पर एक आदमी कहता है कि सेकंड फ्लोर पे चलो। कुसाकाबे कहता है कि तो बहुत सारे हैं। डेंजी कहता है कि उन्हें पत्थर का बनाओ। तो कुसाकाबे कहता है वो बहुत सारे हैं और सिर्फ़ मैं उस गोले के ऊपर से ही ये काम कर सकता हूँ। पावर कहती है कि वो मेरे पीछे जल्दी जल्दी चढ़ो। तभी पावर को पकड़ लेते हैं। डेंजी कहता है पावर और एक लात मारता है उन पे और उनमें से एक ही गिर जाता है। कुसाकाबे कहता है क्या? डेंजी कहता है कि क्या हम डॉल के तो नहीं बने? तो पावर कहती है कि तुम झूठे हो। कुसाकाबे कहता है कि हाँ सिर्फ़ इंसान ही डॉल में बन सकते हैं।
जो राक्षस होते हैं वो डॉल में नहीं बन सकते। तो डेंजी कहता है, क्या मैं भी उनसे बच सकता हूँ? तो उनमें से कहता है कि अपने पीछे देखो। तो डेंजी पीछे देखता है तो उनमें से कहता है कि जल्दी से अपना पावर इस्तेमाल करो। तो वहाँ पर एक आदमी आता है और फॉक्स डेविल का इस्तेमाल करता है और उन्हें खत्म करता है। हायाकावा कहता है कि ये कौन है? वो कहता है कि वो बहुत सामने था, मुझे आसानी से उसे इस्तेमाल करने के लिए। मैं पब्लिक सेफ्टी का एक आदमी हूँ, टीम टू से। तो उनमें से एक आदमी कहता है कि हमारे पास बहुत सारे पब्लिक सेफ्टी के लोग हैं हर बिल्डिंग में जो कि पेट्रोल कर रहे हैं और यहीं पर हैं कुछ दिनों से। वो कहता है कि हम बैटल्स को छोटा रखना चाहते हैं और चाहते हैं कि जितना हो सके डैमेज कम हो। जो लोग डॉल में बदले हैं वो वापस पहले जैसे नहीं होंगे और हम सैंटा से भाग नहीं रहे हैं, हम उसे हराना चाहते हैं। वो कहता है कि डेंजी, हमें माफ करना, हम तुम्हें एक चारे की तरह यूज कर रहे हैं। तो कुसाकाबे कहता है कि ये जितने डॉल हैं ये पास से ही कंट्रोल हो सकते हैं, तो सांता क्लॉज भी यहीं आस पास है और ये सबको आज हम सही कर ही देंगे। तभी वो लड़की पार्क में बैठी रहती है और उसके हाथ में वो एक चौथा बार भोंकने वाला कांटी होता है और वो कहती है कि हम जल्दी ही अपना काम करेंगे। तो वो डिपार्टमेंट स्टोर में आवाज आती है कि सिविलियंस जल्दी से यहाँ से बाहर निकल लिए, यहाँ पर सेफ नहीं है, एग्जिट से जल्दी से बाहर निकलिए। तभी उस लड़के के पास हाथ में कांटी होता है और वो इनके पास आ रहा होता है और तीनों भाइयों में से एक बाथरूम में बैठा हुआ रहता है और कहता है कि हम कभी खत्म नहीं होते। सांता क्लॉज भी वहीं पर आसपास में रहता है और कहता है कि गिफ्ट देने का समय आ गया है और बहुत सारे डॉल्स दौड़कर वहीं पर जा रहे होते हैं। कोबेनी सोचती रहती है कि मेरे कार के डेंट को ठीक करवाने में और कितना पैसा खर्चा होगा। क्वैंगसी और उसके दोस्त भी रहते हैं। उनके एक दोस्त कहते हैं कि क्वैंगसी, ऐसा लग रहा है कि सांता भी आ गया है, चलो ये सब हम बाद में करेंगे और हमें पिछली रात को अच्छी सी नींद भी नहीं आई है, हम काफी थक गए हैं। तो क्वैंगसी कहती है अभी बहुत ज्यादा काम बाकी है। तभी ढेर सारे डॉल्स वहां पर दौड़ कर आ रहे होते हैं और एक आदमी अपना फॉक्स डेविल को यूज कर रहा होता है और वो फॉक्स डेविल से बचने लगते हैं। तो हायाकावा कहता है कि वो सीख रहे हैं और हायाकावा भी उनसे लड़ने आ जाता है। तो थैंक यू, इस एपिसोड में सिर्फ इतना ही। अगली वीडियो में मैं फिर से मिलूंगा।